है कि monochromatic radiation emitted when electron on hydrogen atom jump from the first to ground, first excited state से ग्राउंड स्टेट में जंप कर गया यार, ठीक है। तो अब जब इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिट से ग्राउंड में जंप करेगा तो एनर्जी का डिफरेंस आ जाता है और वो एनर्जी का डिफरेंस फोटोन के फॉर्म में बाहर आ जाता है। अब वो ग्राउंड स्टेट जो फोटोन बाहर आया उसको ई रेडिएट किया गया, फोटो सेंसिटिव मटेरियल पे डाला गया, तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स बाहर आएँगे, आएगा और stopping potential measure to be 3.5 volt threshold frequency of the material. पहले तो क्वेश्चन को समझो, ये क्वेश्चन इस टाइप के जेईई मेंस में क्वेश्चन आते हैं और ये इसको बच्चे डाउट में कभी-कभी लेके आते हैं। तो पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। एक हाइड्रोजन एटम है, ये उसका न्यूक्लियस है और इसके अराउंड जो है ये ऑर्बिट है और यहाँ से n is equal to one ground state, n is equal to two, n is equal to three। तो n is equal to hydrogen atom में जो जंपिंग हुई है, ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन जंप किया है, वो ग्राउंड स्टेट में चला गया है, बराबर है। तो हम सबको पता है कि अगर यहाँ से डायरेक्ट एक बार जंपिंग हुई है तो एक ही फोटोन बाहर आए, एक ट्रांजिशन में एक फोटोन बाहर आएगा। तो यहाँ से एक ही फोटोन बाहर आएगा, यहाँ से एक फोटोन निकल गया और उस फोटोन के पास अपनी कुछ एनर्जी है डेल्टा ई, क्योंकि यहाँ से जब न्यूक्लियस से दूर जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी इंक्रीज होती है और ये एनर्जी मैक्सिमम हो जाती है इन्फिनिटी पे, जिसकी वैल्यू ज़ीरो होती है। तो अगर इस इस ग्राउंड स्टेज में एनर्जी ई वन है और इसमें ई टू है, तो ये जो फोटोन बाहर आया इसका एनर्जी जो आ जाएगा वो E two minus E one के इक्वल आ जाएगा। ये बात समझ में आया। अब यहाँ से इलेक्ट्रॉन जंप किया, फोटोन बाहर आया, इस फोटोन को अगर मैं यहाँ एक फोटो सेंसिटिव मटेरियल पे डाल देता हूँ, ठीक है, ये एक ऐसा मटेरियल है जिसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पॉसिबल है, और अगर मैं उस पर डाल दिया तो हम सबको पता है यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा, ठीक है। जब एक फोटोन पड़ता है तो एक ही इलेक्ट्रॉन बाहर आता है, और ऐसा मेरा नहीं कहना, आइंस्टाइन का कहना है, पर इसका मतलब ये नहीं कि हंड्रेड फोटोन डालोगे तो हंड्रेड इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएँगे, उस केस में हंड्रेड से कम ही इलेक्ट्रॉन बाहर आएँगे। पर एक फोटोन डालोगे तो अगर उसकी एनर्जी अच्छी खासी है, सफिशियंट है, तो वो एक ही इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल पाएगा। तो ये अब इस इलेक्ट्रॉन, ये जो इलेक्ट्रॉन बाहर आया, अगर मैं इसको अपोजिट पोटेंशियल डिफरेंस लगा के स्टॉप करूं तो इसको स्टॉपिंग पोटेंशियल जो कट ऑफ पोटेंशियल है वो यहाँ पे मेंशन है 3.57 volt. Cut off potential इस इलेक्ट्रॉन को एनोड पर निगेटिव पोटेंशियल लगा के मुझे रोकना हो तो ये कट ऑफ पोटेंशियल जो होता है वो इतना है। क्वेश्चन समझ में आ गया। एक्साइटेड फर्स्ट एन टू से जंप किया एन वन में, एक ट्रांजिशन में एक फोटोन बाहर आया, वो फोटोन की एनर्जी इन दोनों एनर्जी के डिफरेंस के इक्वल होगा, वो एनर्जी एक मटेरियल पे डाल दिए, वहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर आ गया, उस इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए कट ऑफ पोटेंशियल दिया हुआ, तो पूछ क्या रहा है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ मटेरियल। ये जो फोटो सेंसिटिव मटेरियल यूज हुआ है उसकी अपनी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, कट ऑफ फ्रीक्वेंसी, उसको मैं न्यू नॉट बोल देता हूँ और मुझे इसकी कैलकुलेशन करनी है। तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। तो चलो प्यारे बच्चों इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। सबसे पहले अगर मुझे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी निकालना तो लॉजिक क्या है, work function phi is equal to H nu naught. तो यहाँ से अगर मैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यहीं से निकलेगा, तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी अगर मुझे निकालना तो इस मटेरियल का तो वर्क फंक्शन पता करना पड़ेगा ना मेरे भाई। तो इस वर्क, इस मटेरियल का वर्क फंक्शन कैसे पता करूँगा, तो वर्क फंक्शन पता करने के लिए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो दिया हुआ, इंसिडेंट एनर्जी दिया हुआ, तो फाई पता चल जाएगा, है ना। आइंस्टाइन के फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन से एनर्जी कंजर्वेशन पे ये इक्वेशन है। इंसिडेंट एनर्जी आइडियल केस में दो पार्ट में यूज होती है, work function plus kinetic energy में इक्वल होती है। ये आइंस्टाइन का इक्वेशन है, इससे मुझे वर्क फंक्शन पता चल जाएगा। तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी की जो वैल्यू आती है, हम सबको पता है कि हाफ एम वी स्क्वायर होता है और ये V C cut off potential के इक्वल होता है। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा यहाँ से तो एनर्जी, इंसिडेंट एनर्जी पहले निकालो, ये डेल्टा ई है इंसिडेंट एनर्जी, तो सबसे पहले यही निकालना पड़ेगा, ये भी हमें नहीं पता है। तो जनरल केस में जो एनर्जी है माइनस थर्टीन पॉइंट, थर्टीन पॉइंट यहाँ से electron thirteen point, thirteen point six into ten N square electron volt, इतनी एनर्जी हमारे पास होती है। तो अगर एन टू के लिए देखोगे, दूसरे आर्बिट में एनर्जी देखोगे तो माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स और ये फोर का टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो ये आ जाएगा यहाँ से माइनस और ये आ जाएगा थ्री और थ्री पॉइंट और वन फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये वाली जो एनर्जी है वो सेकेंड आर्बिट में इलेक्ट्रॉन की टोटल एनर्जी ये वाली चीज़ है। अब यहाँ से अगर मैं देखूँगा प्यारे बच्चों, फर्स्ट वाली आर्बिट के लिए देखोगे तो एनर्जी एन की वैल्यू वन है, तो यहाँ से माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स और वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो minus thirteen point six electron volt, और ये सेकेंड आर्बिट की एनर्जी है। और ये जो एनर्जी का डिफरेंस आया वही डेल्टा ई है। तो चलो, तो यहाँ से मुझे डेल्टा ई की जो वैल्यू मिल जाएगी चलो यहाँ से जो डेल्टा, डेल्टा ई की जो वैल्यू मिल जाएगी वो मिल जाएगी E two minus E one. तो ई टू कितना है यहाँ से देखो minus three point four electron volt और माइनस ए प्लस है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, तो यहाँ से आ जाएगा माइनस माइनस ये माइनस थ्री पॉइंट फोर और प्लस थर्टीन पॉइंट सिक्स, तो यहाँ से, अ, मुझे मिल जाएगा, यहाँ से, अ, आ जाएगा और ten point, ten point two electron volt, that is the delta E. ये वह एनर्जी है जो फोटॉन के पास है, जो फोटॉन यहाँ से आया हुआ है, ठीक है। अब यार वो फोटॉन कैसे आया, कैसे बना, इलेक्ट्रॉन जंप किया तो कैसे बना, इसके लिए आप दूसरी फिजिक्स, दूसरा डोमेन आपको पढ़ना पड़ेगा। तो हमें बस पता है कि यार जंप किया और फोटॉन बाहर आ गया, अंदर में क्या है मैकेनिज्म वो हमको इस सिलेबस में नहीं है, हम लोग नहीं जानते। चलो तो यहाँ से, ए, टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, अब इस चीज़ को वहाँ पे रखो वर्क फंक्शन और प्लस ये टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट सब इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, ये डेटा यहाँ पर रख रहा हूँ। वर्क फंक्शन फाई की वैल्यू हमें चाहिए और काइनेटिक एनर्जी कितनी है, काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो ई वी सी के इक्वल है। तो E V C V C कितना है देखो, कट ऑफ, कट ऑफ वोल्टेज, अ, यहाँ पे दिया हुआ है थ्री पॉइंट फाइव सेवन, तो जब इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है तो डायरेक्ट मैं थ्री पॉइंट फाइव सेवन यहाँ पे रख दूंगा, तो यहाँ से वर्क फंक्शन फाइव की वैल्यू आ जाएगी प्यारे बच्चों टेन पॉइंट टू और माइनस थ्री पॉइंट फाइव सेवन, और ये एक जीरो लगा दूँ सब्सट्रैक्ट करने के लिए, तो ये आ जाएगा थ्री और, अ, स-, सिक्स और यहाँ से, अ, six point three, that is work function phi, और ये भी एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, ठीक है। चेक कर लो एक बार, थ्री और यहाँ से, अ, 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 थ्री और इलेवन सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से six point six three electron volt इतना वर्क फंक्शन है। जब वर्क फंक्शन हमें पता चल गया और स-, हमको पहले से पता है कि कट ऑफ पोटेंशियल निकालना है, तो जब यहाँ से मुझे वर्क फंक्शन की value H nu cut off frequency निकालना है, सॉरी, तो सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री और यहाँ से फ्रीक्वेंसी एच न्यू की वैल्यू तो सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री और यहाँ से प्लांक्स कांस्टेंट सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर के इक्वल है, और ये सब इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के लिए वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये जो फ्रीक्वेंसी आ जाएगी प्यारे बच्चों वो हर्ट्स में आ जाएगी यार। तो वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर, अ, थर्टी फोर और नाइन्टी, दैट इज ये plus fifteen hertz, that will be frequency in hertz, ठीक है। चलो तो वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर फिफ्टीन, इस हिसाब से हम लोग का प्यारे बच्चों सी ऑप्शन मैच कर गया।